आप भी अपने अधहार का वार कोड जनरेट करना चाहते हैं डाउनलोड करना चाहते हैं और आपको अपने अधहार का वार कोड डाउनलोड करना नहीं आता है जनरेट करना नहीं आता है कि कैसे हम अपने अधहार काड के वार कोड को डाउनलोड करेंगे तो यह वीडियो YouTube चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेर बटन को दबा के YouTube चनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस तरीका का नया निया वीडियो पाई आप रोजाना क्यूंकि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप कैसे घर बैठे अपने मवाल फोन से या करना यह तो भीया आप नहीं आना चाहिए तो आपको अपने अधहार का वार कोड कैसे डाउनलोड करना है यह देखने के लिए इस वीडियो को आप लास्त जरूर देखिए तभी आप समझेंगे कि कैसे आप अपने अधहार कार्ट के वार को डाउनलोड करेंगे उसको कैस कीसे share करेंगे अगर किसी भी परसन्स के पास करते हैं तो वह जो है आपके वार्कोट को कुछ था है यह सब देखने के लिए इस वीडियो को आप लाज तक जरूर देखिये चले वीडियो सुरु करते हैं करने कि अपने अधार का बार कोट जेनेरिट करने के लिए आपको क्या करना अधार में जाना है और राचस ओडिकेशन को यह grm लेना एक अधार अधार में जिए इसको आफ़न करें यह अधार म करने गाद इसे इसको तरीका से जहां पर कुछी इस तरिका से आपको एस्टराइब करके आना है और यहां पर इस पर किलिक करते हैं तो यहां पर देखे कि आपको तो मोडाल नमबर मांगा जा रहा है जो आपके अधार काड से रिस्टर है यहां पर अपने ममान नमबर डालेंगे होल नमबर डाल्येगे यहां नेक्स्ट वाले पर किलिक कर देना है जैसे इस परक्र इस करते हैं तो आपके मुवाल पे 6D का OTP जाएगा वो OTP आपको यहां पर डाल देना है OTP डालने के बाद यहां सम्मिट वाले पर क्लिक कीजिएगा अब फाइनली देखिए कि आपके सामने में यहां पर आधार जो है यहां पर ओपन होके आचुका है अब अपने अधार कार्ड का QR कोड डाउनलो अब यहां से आपको किसी को कर सकते हैं तो यहां पर यहां से आपको किसी को सेर कर सकते हैं यहां से वाले क्लिक कीजिएगा और यहां पर अपना वाट्सप इमोट ट्वीटर जहां भी सेर करना है यहां से इसको सेर कर सकते हैं तो यह कुछ सिंपल प्रोसेस है अपने अधार कार्ड के वार कोड को जनरेट करने का तो गाज यह वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छी लिए होंगे यह किस तरीका से आप अपने अधार कार्ड के वार कोड को कैसे डाउनलोड करेंगे और उसको किसी भी पर्सन के पास अप कैसे सेर करेंगे यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर जिए अगर आपके दिल में कोई question हो तो नीचे comment box में जाके comment करके पूर सकते हैं